तो भाई अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो आज यूट्यूब ने एक ऐसा अपडेट दिया है जिसे सुनकर मेरा दिमाग खराब हो गया। और सच बता रहा हूं, ये अपडेट मुझे अब तक का सबसे बेकार अपडेट लगा है एज ए क्रिएटर। तो चलिए इस अपडेट को मैं पूरा एक्सप्लेन करता हूं, आपको समझाता हूं और आप मुझे कमेंट में बताइएगा कि अपडेट सच में बेकार है या आपको इसमें कोई फायदा नजर आता है। और हाँ, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कर देना, क्योंकि इसी तरह के कंटेंट मैं आपके लिए बनाता रहता हूं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं योगी योगेंद्र, आप देख रहे हैं technical Yogi, no drama no clickbait all tech. देखिए भाई, यूट्यूब पे क्या है, दो तरह की वीडियोस होती है, एक होती है लॉन्ग फॉर्म, एक होती है शॉर्ट्स। शॉर्ट्स जो एक मिनट से कम की होती है और लॉन्ग फॉर्म जो कितनी भी बड़ी हो सकती है, आपको अच्छी तरह पता होना चाहिए। अब यहाँ पे अपडेट आपको मैं डायरेक्ट बताऊंगा, समझ में नहीं आएगा, मैं थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन करता हूं। होता क्या है कि आज सुबह यूट्यूब का एक चैनल है, मतलब यूट्यूब का एक ऑफिशियल तो नहीं है बट क्लोज टू ऑफिशियल हम इसे बोल सकते हैं, जिसका नाम है क्रिएटर इनसाइडर। और यहाँ पे बहुत सारी अपडेट्स और न्यूज यूट्यूब से रिलेटेड आती रहती है। आज सुबह यहाँ पे जब वीडियो मैंने देखा तो वीडियो में उन्होंने शॉर्ट्स से रिलेटेड काफी सारे क्वेश्चंस के आंसर किए, लेकिन एक आंसर ऐसा था जिसने मेरा दिमाग घुमा दिया कि भाई ये हुआ तो हुआ क्या। तो अब मैं आपको पूरा थोड़ा समझाता हूं। यूट्यूब पर व्यूज वीडियो पर ज्यादातर कैसे आते हैं, या तो यूट्यूब सर्च से आते हैं या फिर यूट्यूब रिकमेंडेशन से आते हैं, थोड़े बहुत नोटिफिकेशन से भी आते हैं, बट सबसे ज्यादा जब वीडियो कोई वायरल होती है वो होती है यूट्यूब रिकमेंडेशन से। अब यूट्यूब कहां कहां रिकमेंड करता है, देखिए आपको ये तो पता होगा कि जब भी आप यूट्यूब का होम पेज ओपन करते हैं तो आपको वीडियोस नजर आती है, चाहे आपने उनको सब्सक्राइब किया है या नहीं किया उससे मतलब नहीं है, लेकिन आपको वीडियोस नजर आती है। अब वो वीडियोज रिकमेंड करता है यूट्यूब, और यूट्यूब के रिकमेंड करने के अभी तक दो ही तरीके थे जो आपको पता ही होगा कि भाई ऑडियंस रिटेंशन कितना बढ़िया है और क्लिक थ्रू रेट कितना है। एक तो ये तरीका था, और दूसरा जो तरीका था यूजर के इंटरेस्ट के हिसाब से करता है। यानी मान लीजिए मैं हूं, मैं काफी दिनों से क्रिकेट की वीडियो देख रहा हूं तो मेरे को क्रिकेट की वीडियो ज्यादा दिखाने की कोशिश करेगा यूट्यूब, तो ऐसा ही चलता आया है। और अब यहां पे मैं आपको बता दूं, एक चीज होती है ब्राउज फीचर। ब्राउज फीचर क्या होता है? यही ब्राउज फीचर होता है जब मैं यूट्यूब का होम पेज खोलता हूं और मुझे जो वीडियोस नजर आते हैं, यानी वो वीडियो ब्राउज फीचर में आए हैं और उन पर मैं जितने वीडियो देख लूंगा तो जिसने वो वीडियो बनाया है उस क्रिएटर को व्यूज मिलेगा, वो ब्राउज फीचर से मिलेगा। सिंपल सा फंडा आपको समझ में आ गया होगा। अब यहां पे क्या होता है कि यूट्यूब ने शॉर्ट्स भी लॉन्च किया तो लोग शॉर्ट्स बनाने लगे, और आपको पता है शॉर्ट्स जो होते हैं वो शॉर्ट्स की सेल्फ में काफी ज्यादा वायरल हो जाते हैं, बहुत ज्यादा वायरल हो जाते हैं, और सब्सक्राइब का बटन वहां पे होता है तो लोग सब्सक्राइब कर लेते हैं और आपके सब्सक्राइबर काफी इंक्रीज हो जाते हैं। अब यहां पे शॉर्ट्स की सबसे पहले बात करें कि आखिर लोग शॉर्ट्स क्यों बनाते हैं, तो मेरे हिसाब से दो ही वजह है। पहली वजह भाई उससे आप थोड़ा बहुत अर्निंग कर सकते हो YouTube shorts फंड के द्वारा, लेकिन आपको पता है यूट्यूब शॉर्ट जो फंड है वो काफी कम होता है जितने की उस पर व्यूज आते हैं उसके हिसाब से। अगर वही व्यूज आपकी लॉन्ग वीडियो पर आएंगे तो ज्यादा अर्निंग होगी, ये आपको भी मालूम है। और दूसरा तो ये भी वजह हो सकती है कि क्रिएटर सोचता है कि यार मेरा जो शॉर्ट्स है वो काफी ज्यादा वायरल होगा तो बहुत सारे लोगों तक मेरी रीच हो जाएगी, और फिर मैं बाद में चैनल पे अगर लॉन्ग वीडियो भी डालूंगा तो भाई वो उन पर भी काफी व्यूज आएंगे और उससे मैं अच्छी खासी अर्निंग करूंगा। यहां तक समझ में आती है चीजें। तो मैंने आपको बताया कि भाई इस तरीके से काम होता है। अब क्वेश्चन का आंसर कैसे किया उन्होंने, ये मैं आपको बताता हूं। देखिए सिंपल से एक तरीका है कि अब उन्होंने क्या, किसी ने पूछा कि भाई अगर कोई मान लो शॉर्ट वीडियो देख रहा है मेरी बहुत ज्यादा, तो क्या लॉन्ग वीडियो उसको यूट्यूब रिकमेंड करेगा? तो कहानी ये भाई नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा, मैं आपको थोड़ा सिंपल तरीके से समझा देता हूं कि YouTube shorts का जो एल्गोरिदम है और यूट्यूब की जो लॉन्ग फॉर्म वीडियो का एल्गोरिदम है वो यूट्यूब ने अलग अलग रख दिया, सेपरेट कर दिया इन दोनों को। ये दोनों सेपरेट है। मान लीजिए मैं शॉर्ट्स अपलोड करता हूं, काफी सारी शॉर्ट्स अपलोड करता हूं और आप मेरी सारी शॉर्ट्स देखते हैं, उसके बावजूद भी मैं लॉन्ग वीडियो डालूंगा तो हो सकता है आपके ब्राउज फीचर में लॉन्ग वीडियो नहीं आए और मेरी लॉन्ग वीडियो नहीं चलेगी। सिंपल सी बात यह है। तो अब यहां पे ये प्रॉब्लम क्रिएट कर दी, जो लोग एक ही चैनल पर लॉन्ग वीडियो बनाते हैं और शॉर्ट वीडियो बनाते हैं, तो लॉन्ग फॉर्म की जो ऑडियंस होगी, जिन्होंने लॉन्ग फॉर्म की वीडियो आपकी देखी होगी, उनके ब्राउज फीचर में वो लॉन्ग वीडियो भेजेगा और जो शॉर्ट देखेंगे उसके शॉर्ट भेजेगा। दोनों का जो यूजर हिस्ट्री है अलग कर दिया है, दोनों का जो एल्गोरिदम है वो अलग कर दिया है। हालांकि वो कॉम्प्लिकेटेड था आंसर, बट मैंने आपको बहुत सिंपल में समझाया है। अब कुल मिला के बात यह है कि कोई आपकी कितनी भी शॉर्ट वीडियो देख भी ले, फिर भी अगर आप लॉन्ग वीडियो डालोगे तो हो सकता है उस तक वो पहुंचे ही ना, उसकी वो रीच ही ना हो। तो अब यहाँ पे सॉल्यूशन क्या है, प्रॉब्लम तो क्रिएट हो गई है। सॉल्यूशन यही है भाई, जो मैं पहले से कहता आया हूं, जब शॉर्ट्स स्टार्ट हुआ था तभी मैंने बोला था कि जब भी आप अपना चैनल बनाते हो, लॉन्ग फॉर्म वीडियो का अलग चैनल बनाओ और शॉर्ट फॉर्म वीडियो का अलग चैनल बनाओ। लेकिन मुझे अब शॉर्ट्स बनाने में कुछ ज्यादा बेनिफिट लग नहीं रहा, सिर्फ शॉर्ट्स फंड के लिए ये बना सकते हो। लेकिन हाँ, जब ये दिसंबर आ जाएगा, 31 दिसंबर 2022, उसके बाद जैसा कि खबरें आ रही है, जैसा कि या फिर अफवाह कह सकते हो, रूमर जो आ रहे हैं वो ये आ रहे हैं कि भाई शॉर्ट्स भी कभी यूट्यूब मोनेटाइज कर सकता है, उस वक्त फायदा हो सकता है। फिलहाल तो शॉर्ट बनाने में मुझे कोई फायदा नहीं नजर आता है, लेकिन अगर आप फिर भी बनाना चाहते हो तो बस इसके अपडेट के बाद यही है कि भाई आप अलग-अलग चैनल बनाओ, शॉर्ट्स का अलग चैनल बनाओ और लॉन्ग का अलग बनाओ, क्योंकि दोनों का एल्गोरिदम अलग है, दोनों अलग तरीके से ही रिकमेंड किए जाएंगे। ऐसा कभी नहीं होगा कि कोई आपकी शॉर्ट वीडियो देख रहा है, वहां लॉन्ग वीडियो भी आपके सामने जाएगी ब्राउज फीचर में और उस पर भी व्यूज आएंगे। और आने वाले टाइम में अब आपको चैनलों पे देखने को मिलेगा, जो कोई लॉन्ग वीडियो बना रहा है और शॉर्ट भी बना रहा है, हो सकता है उसके शॉर्ट्स वायरल हो लेकिन लॉन्ग पर व्यूज नहीं मिलेंगे, या फिर हो सकता है कि उसके भाई लॉन्ग वीडियो काफी वायरल हो, शॉर्ट्स पर ना मिले, क्योंकि दोनों का एल्गोरिदम अलग-अलग है। और भाई लक जब बढ़िया होता है तो फिर दोनों पर भी मिल सकता है। लेकिन अपडेट जो है मुझे ज्यादा बढ़िया नहीं लगी। मतलब यही था कि यार जैसे मान लो मैं बहुत सारी शॉर्ट्स देखता हूं तो आजकल होम पेज पे मेरे भी शॉर्ट्स आ जाते हैं, तो अगर वो चैनल वाला अगर मान लीजिए कोई बड़ी वीडियो बनाता है तो वो भी मेरे पास आनी चाहिए ताकि उसको बेनिफिट हो, बट ऐसा नहीं होने वाला है। I think आपको क्लियर हो गया होगा अपडेट। मुझे अपडेट बिल्कुल अच्छी नहीं लगी। आपके क्या विचार है इस अपडेट के बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक करें। इसी तरह का कंटेंट मैं आपके लिए बनाता रहता हूं। चलिए मिलता है अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।